Hello everyone, welcome to Ecom Insider. आज के वीडियो में हम बात करेंगे अमेज़न पर जीएसटी का tax report कैसे डाउनलोड करें, साथ ही में अमेज़न ने हर महीने लिए हुए चार्जेस का invoices कहां से डाउनलोड करें। तो चलिए वीडियो में समझते हैं। हर महीने की 10 तारीख से पहले आपको अपने सीए या अकाउंटेंट को अमेज़न पे किए गए सेल का एक GST tax report देना होता है। उसी के साथ आपको एक और चीज़ शेयर करनी है, हर महीने अमेज़न ने लिए हुए चार्जेस का एक invoices, और आपको अपने सीए को बताना है कि ये invoices सबमिट करके हर महीने rebate भी लें। ये रिपोर्ट डाउनलोड करने के लिए आपको रिपोर्ट में टैक्स डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी में जाना है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखेंगे, उसमें हमें मर्चेंट tax report पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगी कि अब सारे M T R S T R report अब माइग्रेट कर दिए हैं मैनेज टैक्स पेज पे। तो आपको यहाँ ब्लू कलर का जो मैनेज टैक्स पेज है उस पर क्लिक करना है। आपके सामने तीन रिपोर्ट दिखेंगे, जिसमें हर महीने टैक्स फाइल के लिए आपको GST ready to file report को डाउनलोड करना है। यहाँ पर आप अपना GST R1 monthly या क्वार्टरली भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ अभी हम मंथली डाउनलोड करते हैं। नीचे आपको लेटेस्ट ईयर और लेटेस्ट मंथ बाय डिफॉल्ट दिखेगा। अब यहाँ पर आपको डाउनलोड रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है। ये रिपोर्ट हर महीने की 5 तारीख के रात को जनरेट होता है, तो आप चाहो तो हर महीने की 6 तारीख के सुबह डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम seller fee invoices में जाएंगे। उसके लिए आपको वापस से रिपोर्ट में टैक्स डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी में जाना है। यहाँ पर आपको seller fee invoices मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको हर महीने रिपोर्ट की स्टार्ट डेट और एंड डेट देखनी है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे टोटल 4 रिपोर्ट जनरेट हुए हैं। अगर आप अपने प्रोडक्ट को अमेज़न के वेयरहाउस से भेज के नहीं सेल कर रहे हैं तो आपके लिए सिर्फ 3 रिपोर्ट जनरेट होंगे। अब व्यू पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं हर महीने एफबीए में लगने वाले चार्जेस का यहाँ पे टोटल बताया गया है। इस रिपोर्ट को अब हम डाउनलोड कर लेंगे। अब वापस दूसरा रिपोर्ट डाउनलोड करेंगे। तीसरे रिपोर्ट में यहाँ पे लिस्टिंग फी लिखा है, ये अमेज़न का कमीशन है। जो भी कमीशन आप अपने Seller Central में देखते हैं उसको इनवॉइस के अंदर as a listing fee mention किया है। और ऐसे ही आप चौथा रिपोर्ट भी डाउनलोड कर लेंगे। हर महीने जो अमेज़न आपसे फीस लेता है उस पे एक जीएसटी लगाता है, तो आपके सीए या अकाउंटेंट को कह के आपको हर महीने इस टैक्स का rebate लेना है। इसी के साथ एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, हर महीने आपको अपना GST ready to file report regularly file करना है। जब आप कोई प्रोडक्ट अमेज़न पे सेल करते हैं तो सामने एक बिजनेस कस्टमर भी होता है जो आपसे प्रोडक्ट खरीद के उस पे जीएसटी का क्रेडिट लेना चाहता है। अगर आप उस महीने टैक्स फाइल नहीं करते हैं तो उनको वो जीएसटी क्रेडिट नहीं मिलता है और वो बहुत बार as a customer customer support में कंप्लेन करते हैं, जिसकी पेनल्टी सेलर को भुगतनी पड़ती है। सो हर महीने सही से टैक्स फाइल करके अपने बिजनेस कस्टमर का ख्याल रखें। सो गाइज, यहीं पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। जाने से पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें।